सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मुझे लोक सभा में री इंस्टेट किया और पिछली बार जब मैं बोला तो शाहिद मैंने आपको थोड़ा कश्ट भी पहुँचाया क्योंति मैंने इतनी जोरों से अदानी जी पे फोकस किया कि जो आपके सिन्यर नेता है शायद उनको थोड़ा कश्ट हुआ तो वो जो उनको कश्ट हुआ है ए या कि अद्याति या हमेशल आपके सिन्य आपी मी कश्ट हुआ और कि फिली कश्ट हुआ splend니다 況ते फिली आपके लिकी तो वो जो जो कश्ट हुआ हैना क्राkel कि अगकेưब मिशल्स Come पोलई एनतर प्र tungan Grad मधाम पके नहीं वे पर, इसेWith तो वो जो कश्ट हुआ उसका उसका असर शायद आप पे भी दोड़ा हुआ तो इसके लिए मैं आप से माफी मांगता हूँ मगर मैंने सिर्फ सचाई रखी थी मगर मगर आज आज जो आज जो मेरे बीजेपी के मित्र हैं आज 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 जो मेरा भाशन है और आप और दो चर्डू वो बोटाए सेवाइ्टए, चर्मुले। अजरामाए, जरामाइ, जरामाइ mists, छरामाइ! तो आच आच आज कोई घबराने की जरुरत नहीं है आज मैं अपना भाशन में जो भाशन है वो अधानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ तो आप रिलाज्स कर सकते हैं आप शान्त रह सकते हैं क्योंकि मेरा भाशन आज दूसरी डारेक्शन में जा रहा है रूमी ने कहा था जो शब्द दिल से आते हैं वो शब्द दिल में जाते हैं तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाह रहा हूं मैं दिल से बोलना चाह रहा हूं और और मैं और मैं आज आज आप लोगों पर इतना अक्रमन नहीं करूँगा मतलब एक दो एक दो गोले जरूर मानूँगा मगर इतना नहीं मानूँगा तो आप रिलाक्स कर सकते हैं अरे रिलाक्सा बोलती जिहां समाद लेंगे आप लोगों पिछले साल एक सो तीस दिन के लिए मैं भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक गया अकेला अकेला नहीं बहुत सारे लोगों के साथ समुदर अधिर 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 समुदर समुदर के यह समुदर के तच से अधिर मालियस आधिर फ्लीच प्लीच ऐसे धंकाने का भातित के मैं समुंदर के टट से कश्मीर के बर्फीली पहाडी तक चला नहीं लदाक को मैंने नहीं छोड़ा यात्रा अभी खतम नहीं हुई है यात्रा जारी है और जरूर लदाक आएंगे गबराईए मत बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा यात्रा के दौरान यात्रा के बाद किराहूल तुम क्यों चल रहे हो क्या तुम्हारा लक्ष क्या है कन्या कुमारी से कन्या कुमारी से कश्मीर तक क्यों जा रहे हो और जब वो मुझसे पूछते थे शुरुआत में मुझे मेरे मुझसे जवाब नहीं निकलता शायद मुझे ही नहीं मालूम था कि मैंने ये यात्रा क्यों शुरू की जब मैं कन्या कुमारी से शुरू हुआ मैं सोच रहा था मैं हिंदुस्तान को देखना चाता हूँ समझना चाता हूँ लोगों के बीच में जाना चाता हूँ मगर गहराई से मुझे मालूम नहीं था थोड़ी देर में मुझे बात समझ आने लगी जिस चीज से मुझे प्यार था जिस चीज के लिए मैं मरने को त्यार हूँ जिस चीज के लिए मैं मोदी जी की जेलों में जाने को त्यार हूँ जिस चीज के लिए मैंने दस साल हर रोज गाली खाई उस चीज को मैं समझना चाता था ये है क्या जिसने जिस चीज ने मेरे दिल को इतनी मजबूती से पकड़ रखा था उसको मैं समझना चाहँ शुरुआत में जैसे मैंने शुरू किया सालों से मैं हर रोज आठ दस किलोमेटर दोड़ता हूँ तो मेरे दिमाग में था कि अगर मैं दस किलोमेटर दोड़ सकता हूँ तो 25 किलोमेटर चलने का क्या मतलब कोई बड़ी बात नहीं है कि मैंने सोचा था आज मैं उस भावना को देखूँ तो वो अहंकार था कि मैं ये कर सकता हूँ ये कुछ नहीं है तो मेरे दिल में उस समय अहंकार था मगर मगर भारत अहंकार को एक दम मिटा देता है एक सेकंड में मिटा देता है तो हुआ क्या दो तीन दिन में मेरे घुटने में दर्ध शुरूओ किया पुरानी इंजरी थी और जबर्दस दर्ध हर रोज मैं उठू और मेरे घुटने में दर्ध हर कदम में दर्ध तो पहले दो तीन दिनों में जो अंकार था जो मतलब भेरिया जो निकला था वो चीती बने एक दम जो हिंदुस्ताइन को अंकार से देखने निकला था वो पूरा अंकार गायब हो गया और रोज मैं डर्ध के चलू कि क्या मैं कल चल पाऊंगा ये ये मेरे दिल में डर्ध था और जब भी ये डर बढ़ता था जब भी ये डर बढ़ता था कहीं ना कहीं से कोई ना कोई शक्ती मेरी मदद कर देते हैं एक दिन मैं सेह नहीं पा रहा था एक छोटी सी लड़की आती है मुझे चिट्थी दे देते हैं मैंने चिट्थी खोली आठ साल की थी उसमें लिखा था राहूल I am walking with you don't worry उसने मेरे पैर में चोट देखी और उसने अपनी शक्ती मुझे दे दी सिर्फ उसने नहीं लाको लोग में और शुरुआत में जब मैं चल रहा था कोई किसान आता था कोई किसान आता था मैं एक दम उसको पहले उसको अपनी बात बताता था कि आपको ये करना चाहिए आपको इस प्रकार से काम करना चाहिए मगर इतने लोग आए हजारों लोग आए कि थोड़ी देर में मैं बोल नी पाया मैं जो मेरे दिल में बोलने का डिजायर था वो बंद हो गया बोली नहीं पाया क्योंकि इतने लोगों दे बोलना था और एक सनाटा सा चाह गया बीड की आवाज थी भारत जोड़ो भारत जोड़ो भारत जोड़ो और जो मेरे से बात करता था उसकी आवाज में सुनता गया हर रोज सुबह छे बज़े से रात साथ बज़े तक आम आदमी गरीब अमीर बिजनसमैन किसान मजदूर सब के आवाज आ रहो आ रहो आ रहो आ रहो आ रहो आ आप आप कल से रुके हैं अब थोड़ा और रुक लाओ आज दर मिन रुक जाओ तो ये चलता गया मैं बात सुनता गया और फिर मेरे पास एक किसान आया और किसान में हाथ में रुई पकड़ी हुई थी और उसने मुझे कहा मेरे आप में देख कर उसने मुझे अपना वो रुई रुई का बंडल दिया और उसने कहा राहुल जी ये ही बचा है मेरे खेत का मेरे खेत का ये ही बचा है और कुछ बचा नहीं है मैंने उससे जो मैं नॉर्मली सवाल पूछता था भाईया आपको भीमा का पैसा मिला वो पूछा भीमा का पैसा मिला वो पूछा और किसान ने मेरा हाथ पकड़ा किसान मुझे कहता है कि नहीं राहुल जी मुझे बीमा का पैसा नहीं मिला हिंदुस्तान के बड़े उद्योग पतियों ने वो मुझसे छीन लिया मगर इस बार बड़ी अजीब सी चीज हुई जब मैंने किसान को देखा और वो मुझसे बोल रहा था तो जो उसके दिल में दर्द था वो मेरे दिल में आया जो उसके आँखों में शरम थी जब वो अपनी भीवी से बात करता था वो शरम मेरे आँखों में आई जब जब उसकी जो भूख थी वो मुझे समझाई और उसके बाद यात्रा बिलकुल बदल गई मुझे भीड के आवाज नहीं सुनाई देती थी मुझे सिर्फ उस व्यक्ति के आवाज सुनाई देती थी जो मेरे साथ बात कर रहा था उसका दर्द उसकी चोट उसका दुख मेरा दुख मेरी चोट मेरा दर्द बन गयाए बाई और बेनों लोग कहते हैं लोग कहते हैं लोग कहते हैं कि ये देश है कोई कहता है ये अलग अलग भाशाएं है कोई कहता है ये जमीन है मिट्टी है कोई कहता है ये धर्म है ये सोना है ये चांदी है मगर भाईों और बेहनों सच्चाई है कि ये देश एक आवाज है ये देश शिरफ एक आवाज है ये देश इस देश की लोगों की आवाज है इस देश के लोगों का दर्द है दुख है, कटिनाई है और अगर हमें इस आवाज को सुनना है तो हमारे दिल में जो अहंकार है हमारे जो डिजायर्ज है हमारे जो सपने है उनको हमें परे करना पड़ेगा जब हम अपने सपनों को परे करते हैं तब हमें हिंदुस्तान के आवाज सुनाई देती है तब तक हिंदुस्तान की आवाज हमें नहीं सुनाई देती अब आप कहोगे ये बात मैंने नॉन कॉन्फिडेंस मोशन में क्यों रखती इसका क्या मतलब है कि भारत एक आवाज है भारत लोगों का दुख है भारत लोगों ककश्ट है मुश्किले है क्योंकि बाई और बहन हो जुर सुट विंकिन मिलेगाlying पुरा सुट समय जमादमि को मिलेगा से थे जो भरप हमेंमद केगा से झाल मात रोकेगा से आप हमेंमद को हो पैर्टे का अ test आप हमेंमद केगा से आप हमको मत रोकेगा सर, हम सब देख रहे हैं, सब सुन रहे हैं, आप हमको फिर मत रोकेगा सर, तो स्टिकर सर, भारत एक आवाज है, भारत इस देश के सब लोगों की आवाज है, और अगर हम उस अवाज को सुनना चाहते हैं, हमें अहंकार को, नफरत को, मिटाना पड़ेगा, स्पीकर सर, कुछी दिन पहले, मैं मनिपूर गया, हमारे प्रधान मंत्री नहीं गए, आज तक नहीं गए, क्यूंकि उनके लिए मनिपूर हिंदुस्तान नहीं है, मैंने मनिपूर शब्द प्रयोग किया, मगर आज की सच्चाई ये है, कि मनिपूर नहीं बचा है, मनिपूर को आपने दो भाग में कर दिया है, मनिपूर को आपने बाट दिया है, मनिपूर में रिलीफ कैम्प में गया, रिलीफ कैम्प में आज आ रहा हूँ, मनिपूर में रिलीफ कैम्प में मैंने महिलाओं से बाट की, ये कहे सर, ये कहा हैं, कर देखेंगे, कर देखेंगे, मैं मनेपूर गया और मनेपूर के कैम्प्स में मैंने महिलाओं से बात की बच्चों से बात की जो हमारे प्रदान मंत्री जी ने आज तक नहीं किया एक महिला मुझे कहती है मैंने उनसे पूछा बेहन क्या हुआ आग के साथ एक एक मंत्री बोलने फिर परें सांसक खड़े हुए यह आपे पूरे सांसक कि खड़े होंग leaning कुरे सब खड़े होगे, कांग्रेस पौटेरी पूरा देश खड़े होगे अपने खिलाब, तो पुरा देश खड़ खड़ होगा, मैं बहुत सारी महिलाँ से बात किया, मगर मैं आपको दो अधारन देना चाहता हूँ, एक महिला बुझे कहती है, मैंने किया, मैंने किया हुआ तुमारे साथ कहती है मेरा चोटा सा बेटा एक ही बच्चा था मेरा एक ही बच्चा था मेरा मेरे सामने, मेरे आखों के सामने उसको गोली मारी है मैं पूरी रात आप सोचिए आप अपने बेटे के बारे में बेटों के बारे में सोचिए मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही जूट नहीं जूट आप बोलते हो जूट मैं नहीं बोलता हूँ मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही और फिर मुझे डर लगा मुझे डर लगा, मैंने अपना घर चौड़ दिया जो भी मेरे पास था, वो मैंने चौड़ दिया मैंने उन्से पूछा, कुछ तो लाई होगी कहती है, नहीं, सिरफ मेरे जो कपने हैं ये मेरे पास है और फिर इधर उधर धूंटती है और एक फोटो निकालती है और मुझे कहती है ये ही मेरे पास अब बची है एक और एक और उधरन एक और उधरन दूसरे कैम्प में एक महला मेरे सामने आती है मैं उससे पूछता हूँ कि तुम्हारे साथ क्या हुआ? क्या हुआ तुम्हारे साथ? और जैसे ही मैंने ये सवाल पूछा, जैसे ही मैंने ये सवाल पूछा, आप महिला का दर्द नहीं सुन सकते? महिला का दर्द नहीं सुन सकते? महिला का दर्द नहीं सुन सकते? महिला का दर्द सुन सकते का आप ध जैसे ही मैंने उससे ये सवाल पूछा जैसे ही मैंने उससे सवाल पूछा तुम्हारे साथ क्या हुआ वैसे ही एक सेकंड में वो कापने लगी उसने अपने दिमाग में वो द्रिश्टे देखा और वो बेहोश हो गए मेरे सामने कापती हुई बेहोश हो गए तो ये मैंने आपको सिरफ दो धारंदिये है स्पीकर सर इन्होंने मनिपूर में हिंदुस्तान की हतिया की है सिरफ मनिपूर के नहीं हिंदुस्तान की हतिया की है इनकी राजनेती ने मनिपूर को नहीं हिंदुस्तान को मनिपूर में मारा है हिंदुस्तान को कतल किया है हिंदुस्तान का मौडर किया है जालि को करेंदुस्तान कतल इंदुस्तान माने समी साधेशद का हूँआ शांती रखें फ्लीज फ्लीज मनिय प्लोर हाँ क्या बोल रहे है हाँ बोली इस इस इदे आर बैक क्या बादे मस्राइब आपादे रहे है इस इस इनो ने राहूर गांदी ने आज सतंग में पानी पी रहे हैं आपके बटो सर राहूर गांदी ने आज जो बातें कहीं है इस सवाल पूरता हो जाता हुए राहूर गांदी को माफी मंदद चाहिए राहूर गांदी का कॉंगरेश पार्टी ने प्रशासन किया है आज तोर्टी स्कॉर्स कि बिलिटेंट दी है के कॉंगरेश पार्टी ने पाइदा किया है क्वाकर प्नार पन्युच्छिसरों ग्रच्ट्रा इंग नियुटन में पर सानकोंटर्प्टी पर्च्ट्रा इसल्सक्राइबर ओंगर ग्रॉग प्पड़्य। और अदिए, गतास। कि अवे हाय। पे हो गया हो गया ऑफ आप अब गफराइंग रट हपड़ुगे कभारब ऑचनी सुना चाहते हैं पली स कि एधिये पिलिए सकती है, प्ैठियो कि निसामना, कि बाङेक है, पिलिए बाइचिक है, अश्ती है, पैठियो कि शर्म है फिसदुने फिर लॉकति टीक्टिरि क्रीद्वीशी तर जाथ फिर्लिकल दाना, कि शाडियो कि दाना, कि शीजी खा इधा पूस्थ YouTube video, blackable कि प्लीस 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 जिस तरीके का विहार आप टेबिल पर आतर कर रहा है इस तरीके से सदर नी चलेगा यह तरीका ठीक ही है जब मैंने शिखी को कहा है तो कहा है ऐसे सदर नी चलेगा और भाई के सदर नी चलाना चाहए लगाज है अब अधरी बात कही है जलत तरीका है जो मानियो सोजेशे टेबिल पाया है उनके खिलाब कारवाई होगी प्लीज बेछिए बेठिए आप भी बेठिए आप भी बेठिए बारत माता फ्लीज बेटू है बॉछ शांति से सुन रहा हूं इसका तरीका ये नहीं है उचीतों कि आप टेबिल पर आये नहीं गलत गलत तरीका ये जैसे मैंने बाशन के शुरुआत में बोला भारत एक आवाज है भारत हमारी जनता की आवाज है दिल की आवाज है उस आवाज की हतिया आपने मनिपूर में की इसका मतलब भारत माता की हतिया आपने मनिपूर में की भारत माता को आपने मनिपूर के लोगों के मारा आपने मनिपूर के लोगों को मार कर भारत की हतिया किये है आप देश दोफे आप देश भख नहीं हो आप देश प्रैमी नहीं हो आप देश धोई हो आपने देश की हतिया मनिपूर में की प्लीज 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 पेड़े प्लीज पेड़े प्लीज पेड़े प्लीज पेड़े आप सवाल उपता है कि यदे बैटना चाहते आपके ब्रदार मजडरी मनिपूर में नहीं जातके हैं कि मनहीं हिंदुसार की हतिया कि यहे वरतमधा की हतिया कि है मनिपूर में मनिपूर के लोगों के दिल में लेज एक एक मिट बेटिया आप एक मिट बेटिये एक मिट बेटिये एक मिट बेटिये आप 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 बेटिये देहो, आप हालत म centrales के हग्या रहे हो प्लिज, माने सभी, प्लिज, dubu," जेकिये, माने सदर्यश्र करूण, प्लिज SARAH, माने सदर्श्र करूण, प्लिज, प्लिज भारत माहमारी माह हैं, हमें सदन में बोलते समें सयम बरतना चीज़ा है, मैं अपनी माह की हत्या की बात कर रहा हूँ, मैं मनिपुर में अपनी माह की हत्या की बात कर रहा हूँ, मैं आदर से बोल रहा हूँ, आपने मेरी माह की हत्या की मनिपुर में, एक मेरी माँ यहां बैठी है, दूसरी माँ को आपने मनिपुर में मारा है और हर रोज जब तक आप हिंसा को बन नहीं करोगे, तब तक आप मेरी माँ की हदिया कर रहे हूं हिंदुस्तान की सेना मनिपुर में एक दिन में शांती ना सकती है, हिंदुस्तान की सेना का आप्रयोग नहीं कर रहे हूं क्योंकि आप हिंदुस्तान को मनिपुर में मारना चाते हों तो अगर नरेंद्र मोधी जी हिंदुस्तान के आवाज नहीं सुनते हैं अगर हिंदुस्तान के दिल की आवाज नहीं सुनते हैं तो किसकी आवाज सुनते हैं दो लोगों की दो लोगों की आवाज सुनते हैं इसकी आवाज सुनते हैं माने से इसके आवाज सुनते हैं इसलिए सुनते हैं नो गलत तरीका माने सुदेशे आपका गलत तरीका है आप सीनियर सुदेशे हैं आप इस तरीके का बहार सदर्म हमत करिए आप बात करिए लेकिन इस तरीके से पोट्रेल लाना यह उचितने हैं किसी तरीके से रावन रावन दो लोगों की सुनता था रावन दो लोगों की सुनता था मेगनाद और कुम्बकरद वैसे ही नरेंद्र मोदी दो लोगों की सुनते हैं अमिच शाह और अदानी बाई और बेड़ो लंका को लंका को हनुमान ने नहीं चलाया था लंका को रावन के अहंकार ने चलाया था प्लेज माने सदेशे आप सही है मिक बोले आप ये सदन है आप तरीके से बोले माने सदेशे आप पूरे देश में केरोसीन भेक रहे हो, आपने मरिपूर में केरोसीन भेकी, अपने चिंजारी लगा दी, अब आप भरियाना में कर रहे हो, पूरे देश को आप जलाने में लगे हो, आप पूरे देश में भारत माता की हतिया कर रहे हो, दन्यवाज की तर. आप सदन में किस तरीके का बोल दा चाहते हैं यह सदन माने सदेशे चंसद है प्लीज बेठिये प्लीज बेठिये प्लीज बेठिये आपने मुझे बोलने का मंत्रित किया है और अगर सदन विशेष्टा विपक्ष मेरे वक्तव्य को सुनने का धैर्य रखे तो बहुत चारी चीजे उजागर हो सकती है